बिग बॉस सीजन 14 के घर के अंदर रुबिना दिलेक और अली गौनी का एक बहन भाई का रिष्टा बना है एक ऐसा रिष्टा जो दर्शिकों को भी पसंद आ रहा है और रुबिना और अली के दिल के भी काफी करीब है लोगों ने काफी कोशिश की इनके जरिष्टे को तोड़ने की लेकिन इन दोनों ने इस जरिष्टे को बिल्कुल भी खराब नहीं होने दिया और अब रुबिना से एक बड़ा काम करवा दिया है अली ने हम आपको बता दें कि हमने आपको बीते वीडियो में बताया था कि अली गौनी की मा उनसे मिलने आई थी जहां पर वो अली की भानजी को भी लाई थी हाली में अली की भानजी हुई है और सबसे पहले जब अली को ये बात पता चली थी तो उसने रुबिना को ही बताई थी अब ऐसे में जब अली की मा आती है तो वो आकर अली गौनी को ये बताती है कि अली अभी तक हमने इस बेबी का नाम नहीं रखा है तुम्हारी इस भांजी का नाम नहीं रखा है क्योंकि हम चाहते हैं जब तुम बहार आओ तो तुम खुद इसका नाम रखो ऐसे में अली गौनी काफी जादा एमोशनल हो जाते हैं वो अपनी माँ से मिलने के बाद बाहर जाते हैं थेयर्टर से तो वो रुबिना से कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि मेरी भांजी का नाम आप रखें तुमकि वो आपकी भी तो भांजी हुई वो आपकी भी तो बहन की बेटी हुई जब मेरी माँ आपको अपनी बेटी कह रही है तो मेरी बहन की भी तो आप बहन हुई आप भी तो मौसी बनी हो तो ऐसे में रुबिना दिले काफी जादा खुश हो जाती है और इमोशनल हो जाती है और वो अली को दो दिन नाम बताती है और कहती है इसी में से कोई एक नाम रखना वो बहुत प्यारी है और उस पर ये नाम बहुत प्यारा लगेगा जिसके बाद अली कहते हैं देखो आपने तो मौसी होने का फर्ज निभा दिया आपने तो उसका नाम रख दिया अब मेरी बारी है ऐसे में अली गौनी अंदर से अपना कॉफी का डिबा लाते हैं और रुबिना को दे देते हैं कहते हैं कि अभी तो मेरे पास आपको जादा कुछ करें सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें